हेलो गाइज, आज हम एक फ्लोर कने जा रहे हैं बातो की लड़ी, यह जो जगा है, यह डिस्टिक कामडा में बढ़ती है, हिमाजिल ब्रदेश, जो देखने में यह एक बहुती खुबसूरिक जगा है बातो की लड़ी के बारे में जो यहां के लोकल गाइड से उसका कहना है, कि यहां जो टेपल है, वो लोड़ श्वागड आपल है, वो इसे जो आप अपने अग्यात द्वास के जा रहे है, जो आप अपने अग्यात द्वास के जा रहे हैं बातो की श्वास के जापने तर्सके जो आप अधों के जाप रहे हैं तो गाइस हमें स्टार्ट करते हैं अपना में सुस्टाफार जैसे कि आप देख रहे हैं जो यहां का संसेट है वो बहुत ही प्यारा है और एक दिलकश नुवामना है हमार साथ इससे आगे का सफस्ट हम करेंगे बोसके साथ इसमें हमारे साथ जो है रवी कुमार जो यहां के देख पारें यह मंदिर है जो पांडो के द्वारा बनाया गया है यहां के वारे में कहावत कही जाती है जो कथा कही जाती है कि पांडवों ने यहां से स्वर्ख जाने के लिए सीडियां बनाने की कोशिश की थी जिसमें उन्होंने भगवान शिर्क क्रिशन की साहिता ले थी तो भगवान शिर्क क्रिशन उन्हें शिक्स मंद के लिए राज कर दे थी और उनसे पांडवों से शिक शर्त रखी थी यह आप जो बनाओगे सिडियां वो सिर्फ एक राज में पूरी होनी चाहिए जैसे ही आपको अगली सुबाह की किरिन दिखाए देगी तो आप उसे महीं रोक देंगे तो जैसे ही पांडवों ले अपना काम शरू किया तो जैसे ही उपकी सिडियां कम्प्लीट होने वारी थी तो जैसी औरत ने दिखाए जिला दिया जिससे कि पांडवों को ये ब्रहम हो गया कि उनका सूरज पूरा हो चुका है सूरज उदे हो चुका है जिसका उन्होंने अपना सफर जो था काम था वो ही रोक दिया तो ये तो थी इसके बारे में कहानी तो काई अब हम अपना वापसी का सफर शुरू करने चाहरे है जिसमें हमें यहां का जो दिलकिश नजा रहा है वो देखे बहुत ही अनन्द आया तो आशा कहता हूं कि आपको भी इस चीच को देखके अनन्द आएगा कि झाले को देखे अन्द आएगा झाल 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 झाल